हेलो बच्चों।
जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं, जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं, वही अक्सर मंजिल पर पहुंचते हैं, वही अक्सर मंजिल पर पहुंचते हैं। मंजिल पर पहुंचने की चाह आप सभी में है, और जहां चाह वहां राह। सो राह ढूंढने के लिए, अपनी शिद्दत से उसी राह पर चलने के लिए मेहनत खूब लगेगी। You will have to put consistent effort students. हर दिन हर पल आपको ये सोचना होगा कि मेरी जो कमियां हैं उसे मुझे दूर करना है, और जो मुझे आता है उसे ना भूलने के लिए मैं क्या करूं। Revision, practice, you have to keep on going with this students. मेहनत तभी सफल होगी अगर वक्त आने पर गलती ना हो। सारी मेहनत व्यर्थ हो जाती है जब वक्त आने पर उसको टाइम पे जब ठीक तरीके से यूटिलाइज ना किया जाए। So students, whatever you are learning, you need to keep on practicing also. You need to revise it so that when the time comes, you don't fail. ठीक है बच्चों, याद रहेगी ये बात। तो चलिए आज के लेक्चर की शुरुआत कर लेते हैं। हम हम बात कर रहे हैं chapter acids, bases and salts की। So acids, bases and salts के बारे में आप जानते हैं। एसिड के बारे में हमने जिक्र किया, बेस के बारे में हमने जाना। We also got to know about the pH level, right students? हमने एसिड, बेस, कुछ हिस्सा Salts का भी हमने डिस्कस किया है कि कैसे सॉल्ट फॉर्म होता है, जब हमने chemical properties of acids and bases का जिक्र किया था। बट अब वक्त आ गया है इस बात का ध्यान रखने का कि कैसे इन चीज़ों की बारीकियों को भी जानना होगा। There are some important points, few different different things which need to be remembered. So आज के लेक्चर में हम ये करेंगे कि पहले जो हमने पीएच स्केल की शुरुआत की थी उसको आज हम कंप्लीट कर देंगे। ओके, पीएच को क्लियरली कंप्लीट करना है हमें और फिर हमें शुरू करना है Salts. Salts के बारे में हम जानेंगे, नमक की कीमत को समझेंगे आज हम। नमक के बिना खाना अच्छा नहीं लगता ना। Similarly acids, bases and salts में सॉल्ट का टॉपिक इतना ज़रूरी है कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में बिना सॉल्ट पे सवाल क्वेश्चन पेपर हो ही नहीं सकता है बच्चों। तो salt is one of the very very and most important topics of acids, bases and salts. तो इस टॉपिक को हम शुरू करने वाले हैं। ओके, कुछ अलग अलग कंपाउंड्स के बारे में बात करेंगे, जिक्र करेंगे, सीखेंगे उनके बारे में, ये भी जानेंगे कि वो यूज़ कहाँ होते हैं। Okay students, so are you ready acids, bases and salts की दुनिया में वापस से दोबारा से घुसने के लिए? सो स्टूडेंट्स, आई होप पिछले लेक्चर्स आपने अच्छे से देख लिए होंगे, जो भी आपके डाउट्स थे वो क्लियर भी हो रहे हैं as per lecture is going on, right? So students, चलिए जल्दी से अब हम शुरू करेंगे और बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, यानी कि पीएच स्केल के बारे में। पीएच स्केल क्या था, क्या याद है आपको पीएच के बारे में? बताइए जरा। पीएच क्या है, पीएच का मतलब क्या है? पावर ऑफ हाइड्रोजन। क्या है बच्चों? पावर ऑफ हाइड्रोजन, मतलब हाइड्रोजन का कितनी पावर है उस पर्टिकुलर सब्सटेंस में। So how can pH be found, right? कौन से साइंटिस्ट थे जिन्होंने पीएच स्केल का डिस्कवरी की थी, बताइए जरा। यस, सोरेनसन। कौन थे वो? सोरेनसन। सो सोरेनसन ने जिक्र किया पीएच स्केल का, उन्होंने डिटेल में बताया कि कैसे जब यूनिवर्सल इंडिकेटर पे कोई भी सब्सटेंस डाला जाए, चाहे वो एसिडिक सब्सटेंस हो, बेसिक सब्सटेंस हो या फिर न्यूट्रल सब्सटेंस हो, उसका कलर बदलेगा और उस कलर से ही हमें पता चल जाएगा कि वो सब्सटेंस एसिडिक है, बेसिक है या न्यूट्रल है। सो स्टूडेंट्स, यहाँ पर acidic, basic, neutral, universal indicator, pH scale, इन सभी वर्ड्स की वैल्यू को समझने के लिए हम एक छोटा सा काम करेंगे और वो छोटा सा काम ये होगा कि हम ये जानेंगे कुछ अलग-अलग सब्सटेंसेस के पीएच। गौर से देखिएगा, यहाँ पर देखिए इस इमेज में कैसे साफ-साफ नज़र आ रहा है कि कैसे अलग-अलग अलग-अलग वैल्यूज़, देखिए आप 0 से लेके 14 तक की वैल्यूज़ आपको साफ-साफ नज़र आ ही रही होंगी, राइट स्टूडेंट्स? सो 0 टू 14 तक की वैल्यूज़ पे एक एक नंबर पे एक एक वर्ड नज़र आ रहा होगा आपको सामने, नज़र आ रहा है कि नहीं? देखिए 0 पे बैटरी, 1 पे स्टमक एसिड, 2 पे लेमन, 3 पे विनेगर, 4 पे टोमेटो, 5 पे कॉफी, 6 पे मिल्क, 7 पे वाटर। वाटर देखिए 7, 0 टू 14 की बात हम कर रहे हैं, 7 हमारा मिड पॉइंट साबित होगा बच्चों। तो 7 ये न्यूट्रल पॉइंट भी हम इसे कहते हैं। और 7 पीएच किसका होगा? पानी का होगा, वाटर का। ओके, 8 ब्लड, बेकिंग सोडा का 9, स्टमक में जो टैबलेट्स डलते हैं 10, बेसिस होते हैं वो। 11 पे देखिए क्या है हमारा अमोनिया सॉल्यूशन, 12 पे सोप्स, साबुन वगैरह हम यूज़ करते हैं डे टू डे लाइफ में, और 13 पे ब्लीच एंड 14 पे ड्रेन क्लीनर। सो स्टूडेंट्स, कुछ आइडिया लगा आपको कि हमारे आसपास की इतनी सारी चीज़ों में पीएच का एक लेवल होता है, एक वैल्यू होती है। ये पीएच स्केल की वैल्यू फाइंड कैसे की जाए भाई? ये 1 से लेके 14 तक किसका क्या है पता कैसे चला हमें? ये पीएच का कैलकुलेशन कैसे हुआ? मैंने पिछले क्लास में भी आपको शुरुआत करके ये समझाया था कि कैसे आप प्रॉब्लम सॉल्व करने पड़ेंगे आपको आगे जाकर। Class 10th के पॉइंट ऑफ व्यू में you will not be getting much questions, but you should have a brief idea about it so that when time comes you don't get scared of it. है ना बच्चों, डरना नहीं है हमें, इसीलिए पहले ही थोड़ी सी तैयारी करके रखेंगे। सो पीएच स्केल के बारे में आइडिया आपको लग गया है कि 0 से 14 तक की रेंज होती है, 7 न्यूट्रल पॉइंट होता है, एसिड 0 टू 7 के अंदर होते हैं और 7 टू 14 के अंदर बेसिस होते हैं। अब आपका सवाल आना चाहिए, मैम ये एसिड 0 टू 7 के बीच में ही है, बेसिस 7 के बाद 8 से 14 तक के ही, ऐसा क्यों?
क्या बात हो रही है यहाँ पर, कैसे पता चला? चलिए इसी सवाल का जवाब मैं अब आपको देने वाली हूँ। गौर से देखिएगा and don't get confused because things are not that difficult also. पहली बात, पीएच के मामले में जब हमने बोला कि पावर ऑफ हाइड्रोजन की बात हो रही है, सो यहाँ पर आपको ये समझना है कि पावर ऑफ हाइड्रोजन यानी कि हमें हाइड्रोजन की कॉन्सेंट्रेशन से मतलब है। कोई भी सब्सटेंस हो, कोई भी सब्सटेंस हो, एसिडिक बेसिक न्यूट्रल की जब हम बात करते हैं तो उसमें H प्लस आयॉन्स होंगे, है ना। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन रिलेशन में होगा कि नहीं, क्योंकि H प्लस आयॉन acids में पाए जाते हैं और OH माइनस आयॉन बेसिस में, उसमें भी तो H नजर आ रहा है ना बच्चों, हाँ है ना। तो आपको इस कॉन्सेप्ट को समझना होगा कि कैसे हाइड्रोजन आयॉन और hydroxide ions plays their important role over here. Okay, अगर हम हाइड्रोजन के पावर की बात करें तो उसे कहेंगे पीएच, और अगर हाइड्रोक्साइड आयॉन की बात करेंगे उसे हम कहेंगे पीओएच। क्लियर है ये बात? मैंने आपको पिछले क्लास में बताया था कि अगर टेम्परेचर चेंज हो जाए, क्योंकि सोरेनसन ने जो बात की थी वो बात की थी नॉर्मल रूम टेम्परेचर की, जो कि होता है 25 degree Celsius, right? But now you also need to understand that when temperature changes pH value भी बदल जाएगा बच्चों। क्लियर है ये बात? तो अब समझिए इस बात को कि जब हम कोई सब्सटेंस ले, ओके, उसका पीएच हमें अगर फाइंड करना है तो फॉर्मूला क्या होगा, क्या यूज करेंगे हम? pH is equal to minus log of H plus. H plus का यह मतलब है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ हाइड्रोजन आयन। याद रहेगी ये बात, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है इसमें। तो अब जब एक सब्सटेंस हम देखेंगे तो हम ये देखेंगे, मैंने आपको बताया था ना कि H plus और OH माइनस दोनों को मिलाकर जो वैल्यू बनी है कितनी बनी है बताइए जरा, 14, क्योंकि टोटल रेंज 14 है ना यहाँ पर। ओके, 14, 7, 7, दो हिस्सों में डिवाइड कर रखा है इसको। तो अब ये बात आई कि अगर हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन उस सब्सटेंस में ज़्यादा होगी तो फिर उस सब्सटेंस को हम कहेंगे कि वो सब्सटेंस है acidic in nature. Hydrogen ion ज़्यादा होंगे तो उतना ज़्यादा आयोनाइजेशन होगा, है ना। Acids में H प्लस आयन ज़्यादा होने चाहिए, सिंपल लॉजिक है ये बात, हम ऑलरेडी acids की प्रॉपर्टीज के वक्त जिक्र कर चुके हैं, right? I hope you guys remember this. So now if hydrogen ion concentration is more than OH minus ion concentration, then that substance will be acidic in nature. What it will be? Acidic in nature, and its value will be less than 7. pH scale में जो वैल्यू उसकी रहेगी वो 7 से कम होगी बच्चों। ये बात आप समझ चुके हो and I hope there is no confusion in it, right? Hydrogen ion concentration जब ज़्यादा होगी तो वो सब्सटेंस एसिडिक कहलाएगा और उसकी पीएच की रेंज होगी लेस देन 7।
इन कैलकुलेशंस के बारे में, इन चीज़ों के बारे में क्लास 11th में सीखना ही है, राइट? ये बात अगर समझ नहीं आई तो 11वीं में चीज़ें नहीं कर पाओगे बच्चों, right? So I hope this concept is clear to you. Simple बात याद रखनी है अभी के लिए, क्लास 10th के लेवल के लिए। एडवांस की जो बातें हैं, जैसे मैंने आपको लॉग की वैल्यूज़ बताई, लॉगरिथम के प्रॉपर्टीज़ बताए, उनको यूज़ करके ना हमें प्रॉब्लम्स करने पड़ेंगे। कैसे, मैं आपको एग्जाम्पल बताती हूँ। देखिए, आपको फॉर एग्जाम्पल हाइड्रोक्लोरिक एसिड एक एसिड दे दिया गया और ये बोला गया कि हाइड्रोजन आयन की कॉन्सेंट्रेशन आपको दे दी जाएगी। ओके, हाइड्रोजन आयन की कॉन्सेंट्रेशन आपको दे दी जाएगी, आपको बोला जाएगा पीएच बताओ। बस ऐसे सवाल भी आपको करने आना चाहिए। ओके, सो हम क्या करेंगे, pH is equal to minus log of H plus ion, तो कॉन्सेंट्रेशन की वैल्यू हमें दे दी है, लॉगरिथमिक की प्रॉपर्टीज यूज करेंगे और पीएच की वैल्यू हमें मिल जाएगी। राइट और रॉन्ग? ये बात समझ चुके हो आप? जब आप कैलकुलेशंस और करोगे, इन डिटेल जाओगे ग्यारहवीं में, तब आप ये भी समझोगे कि कैसे पीएच एसिड का 7 से कम है। कैलकुलेशन से ही पता चलेगी ये बात कि अगर आप 8, 9, 10 अगर वैल्यू आ रही है तो वो नहीं आ सकती। क्यों नहीं आ सकती? क्योंकि तब हम वाटर की कॉन्सेंट्रेशन को, वाटर को भी कंसिडर करेंगे, जिस वजह से वो कंसिडर करने के बाद वैल्यू अपने आप घट जाएगी। Okay students, on that you will come to know in further classes as well. अभी के लिए मैंने आपको एक ब्रीफ आइडिया दे दिया है। सो एसिडिक सब्सटेंस के बारे में समझ गए हो, पीएच की वैल्यू 7 से कम होगी और उसमें हाइड्रोजन आयन की कॉन्सेंट्रेशन काफ़ी ज़्यादा होने वाली है। ओके स्टूडेंट्स, चलिए अब हम जब केस 1 को समझ गए हैं तो अब बारी है केस 2 को देखने की। हमने केस 1 में हाइड्रोजन आयन कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ा दिया था, केस 2 में हम क्या करेंगे, OH माइनस आयन की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाएंगे। अगर OH माइनस आयन की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ गई तो ये बात आप जानते ही हैं कि नेचर क्या होगा, basic. They will be basic in nature. Okay, base क्या होता है, hydroxide ions are released, more the hydroxide ions more basic it will be, right? Is it clear to all of you? Now pH की रेंज क्या होगी बेस की? एक बेसिक सब्सटेंस की पीएच की वैल्यू हमेशा होगी मोर देन 7। कितनी होगी बच्चों? More than 7। I hope this is clear to all of you. Case 1, case 2, एक में H प्लस की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा दी, दूसरे में OH माइनस की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा दी। अब तीसरा केस, अगर सेम हो गए तो, दोनों की वैल्यू अगर सेम हो गई तो क्या होगा, H प्लस कॉन्सेंट्रेशन और OH माइनस कॉन्सेंट्रेशन, तो जो होगा वो ये है कि उसी पॉइंट को, है ना, दोनों तरफ जब सेम है उस पॉइंट को कहेंगे हम न्यूट्रल पॉइंट। क्या कहेंगे बच्चों? न्यूट्रल पॉइंट। सो हमारे पास यहाँ न्यूट्रल पॉइंट है 7। अप्रॉक्सीमेटली 0.1, 0.2, 0.4 का फर्क होता है बच्चों पीएच स्केल में ना। 7.4 भी almost little bit it is considered as neutral. जैसे ब्लड का अगर हम एग्जैक्टली पीएच वैल्यू देखेंगे तो हमें पता चलेगा। So students, you need to know different different substance pH values. Okay, so आपको पता होनी चाहिए। And don't forget to understand that things will become easier when you get to know and practice them, right? pH clear है? I hope class 10th level के हिसाब से पीएच की जितनी आइडिया आपको होना चाहिए वो आपको दे दिया गया है, और एडवांस में क्या सिखाया जाएगा, क्या कॉन्सेप्ट होगा, इसका भी मैंने आपको ब्रीफ आइडिया दे ही दिया है। सो, अब बारी है नमक के बारे में बात करने की। So the next topic is going to be salts. तो सॉल्ट सुनते ही, नमक सुनते ही हमारे मुंह में स्वाद नहीं आ जाता। स्वाद अनुसार खाने में नमक भी तो डालते हैं हम। नमक के बिना खाना अधूरा है, टेस्टलेस है बल्कि हम ये कहेंगे। Similarly acids bases and salts के चैप्टर में भी नमक के बिना ये चैप्टर अधूरा माना जाएगा। तो ये सॉल्ट की जब हम बात कर रहे हैं, हमारे खाने में सलाद में ऐसे जब हम सॉल्ट छिड़क के खा लेते हैं, तो ये सॉल्ट आया कहाँ से, कैसे आया? सॉल्ट के बारे में अब तक आपके पास क्या इन्फॉर्मेशन है? जिन बच्चों ने ऑलरेडी Salts पढ़ लिए होंगे तो ये ज़रूर जानते होंगे there are different types of salts, there are salts which are derived from some other compound, right? इन सभी चीज़ों के बारे में अब हम जानेंगे। तो सबसे पहला सवाल, ये सॉल्ट आया कहाँ से? How are the salts formed and what is exactly the logic between them? Reactant side में क्या होगा ताकि सॉल्ट बन जाए प्रोडक्ट में? सोचिए ज़रा, अगर ध्यान से देखें, ऑलरेडी हमने ये बात सीख ली है। केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ acids पढ़े थे, केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ Bases पढ़े थे, और तब दोनों बार मैंने ये कहा था acid plus base gives salt plus water, base plus acid also gives salt plus water. Chemical properties याद आई आपको? तो इस रिएक्शन को भी मैंने एक नाम दिया था, बताइए याद है आपको? होना तो चाहिए बच्चों। सो, जो रिएक्शन का नाम था बहुत सिंपल और इजी है, और मैंने एग्जाम्पल्स के वक्त भी आपको ये बताया था कि कैसे चीज़ें न्यूट्रलाइज की जाती हैं। हमारे पेट में एसिडिटी होती है, एसिड बढ़ जाता है, तो हम क्या करते हैं, एक बेस डालेंगे न्यूट्रलाइज करने के लिए। तो इस रिएक्शन को क्या कहते हैं, neutralisation reaction. So neutralisation reaction के दम पर सॉल्ट फॉर्म होता है। कुछ और डिटेल्स जानते हैं सॉल्ट के बारे में, कहाँ पाया गया, कैसे इसको बनाया गया, what is exactly how this salt is being formed. Let's understand it in detail. अगर आपसे सवाल पूछा जाए how is salt formed, तो पहला आंसर आपका होना चाहिए बच्चों, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन वाली बात आपको याद आनी चाहिए। क्या याद आनी चाहिए? न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन वाली बात। सो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में होगा क्या, रिएक्टेंट साइड क्या होगा, प्रोडक्ट साइड क्या होगा, याद है आपको? अभी याद आ जाएगा जब आप जल्दी से ये बात देखोगे। A salt. A salt is defined as the product formed from the neutralization reaction of acids and bases. तो acid plus base gives salt plus water, बताया था आपको, याद है कि नहीं? सो, बच्चों, जब कोई चीज़ें याद हो तो उसका पूरा फ़ायदा उठाना चाहिए। Chemical properties of our acids and bases सीखने के बाद ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत सिंपल लगेगा, कोई बड़ी बात है ही नहीं क्योंकि ऑलरेडी आप ये देख चुके हो और कर भी चुके हो। तो जल्दी से सॉल्ट फॉर्मेशन अब हम समझ गए हैं कि acid plus base will give you salt plus water. Confuse नहीं होना है अल्कली वर्ड देखकर। यहाँ क्या होता है अल्कली बताइए? Base which is dissolved in water is called as alkali. I hope you remember this also. So चलिए फिर आगे बढ़ जाते हैं और अब हम बात करेंगे one of the most important points. ये Salts जो बनते हैं ये कैसे कंपाउंड्स होते हैं, गौर से देखिएगा, इस पॉइंट को नोट भी करना है, इंपॉर्टेंट भी ये है। Salts आर आयोनिक कंपाउंड्स. क्या है? Ionic compounds. आयोनिक कंपाउंड क्या होता है, क्या आप जानते हो? कुछ बच्चों ने कमेंट सेक्शन में ये सवाल पूछा, मैम ये आयोनाइजेशन, आयोनिक कंपाउंड, ये सब क्या है, आयन क्या होता है? मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, पर जिस बच्चे को डाउट था दोबारा बता देती हूँ। Ion is a charged particle. What is an ion? It is a charged particle. मतलब चार्ज होगा उस पार्टिकल पे, प्लस भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है, राइट? न्यूट्रल भी होते हैं, ओके, प्लस एंड माइनस भी होते हैं। सो स्टूडेंट्स, जिस पार्टिकल पे, ओके, जिस पार्टिकल पे पॉजिटिव चार्ज होगा, पॉजिटिव चार्ज होगा उसका एक नाम है, जिस पार्टिकल पे नेगेटिव चार्ज होगा उसका एक नाम है। कैटायंस, एनायन सुन रखा है कि नहीं आपने? सो ये जो चार्ज्ड पार्टिकल है, इन्हीं से आयोनिक कंपाउंड्स, आयॉन्स वो होते हैं जो चार्ज्ड पार्टिकल है, जो अलग अलग charge particles combine together to form a compound and that compound is called as ionic compound. और हम आयोनिक कंपाउंड के बारे में एक बात और अच्छे से याद रखेंगे और वो ये है, आयोनिक कंपाउंड्स में ionic compounds are formed, how are they formed? By losing और गेनिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. इलेक्ट्रॉन की लेन देन से ही आयोनिक कंपाउंड बनता है। ये बात याद रहेगी सबको। आयोनिक कंपाउंड क्या होता है आगे हम सीखेंगे। कार्बन एंड इट्स कंपाउंड में, कोवलेंट कंपाउंड में बताएंगे कि कैसे इलेक्ट्रॉन्स शेयर किए जाते हैं। For now you should know ionic compound is a compound which is formed by two ionic charges. कितने भी आयनिक चार्जेस मिलते हैं, आयनिक पार्टिकल्स मिलेंगे और चार्ज पार्टिकल होता है, है ना। सो ये कंपाउंड बना देंगे साथ में मिलकर, और ये कैसे फॉर्म होंगे? बाय लूजिंग और गेनिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो सॉल्ट भी एक आयनिक कंपाउंड है, याद रहेगी ये बात, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है इसमें। बहुत बढ़िया, आगे बढ़िए। अब आयनिक कंपाउंड फॉर्म होंगे कैसे? कंपोज्ड ऑफ कैटायंस। कैटायंस होते हैं पॉजिटिवली चार्ज्ड आयॉन्स। मैंने बताया था ना, प्लस चार्ज जिस आयन पे होगा उसे हम कहेंगे कैटायन। पता है आप सबको ये बात, right? Now negatively charge will be called as anion. So cations और एनायॉन्स मिलेंगे ताकि एक प्रोडक्ट फॉर्म हो विच इज इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल।
न्यूट्रलाइजेशन क्यों बोलते हैं बच्चों? क्योंकि जब ये प्लस और माइनस दोनों मिल जाएंगे एक दूसरे को बैलेंस करके न्यूट्रल हो जाएगा। एक इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल प्रोडक्ट फॉर्म होता है, उसी इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल प्रोडक्ट को हम कह रहे हैं salt. Is it clear to all of you? Plus cation minus anion, इन दोनों को कंबाइन करेंगे तो साथ में एक न्यूट्रल आ जाएगा और वो न्यूट्रल कंपाउंड ही है हमारा सॉल्ट। याद रहेगी ये बात, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है इसमें, राइट? प्लस और माइनस ये दोनों, एक कैटायन एक एनियन मिलेगा, एक सॉल्ट को फॉर्म करेगा और वो सॉल्ट इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होगा क्योंकि प्लस और माइनस दोनों खत्म। क्लियर है ये बात? There is no confusion in it. Now we have understood that ionic compounds are salts. Okay, अगला पॉइंट देखिए, हम ये जो आयनिक कंपाउंड्स की बात कर रहे हैं, कुछ एग्जांपल्स देखिए ताकि किसी तरीके का कंफ्यूजन ना हो। देखिए, these component ions can be inorganic. ये जो कंपाउंड्स हैं इनऑर्गेनिक भी हो सकते हैं और साथ ही साथ ऑर्गेनिक भी हो सकते हैं। इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक से मेरा मतलब है, अगर आपको याद हो acids की क्लासिफिकेशन में मिनरल acids याद है, ऑर्गेनिक acids बोला गया था, तो उनमें जो आयॉन्स पार्टिसिपेट करते हैं, यहाँ पर हम कंपोनेंट आयॉन्स की बात कर रहे हैं। तो देखिए ज़रा, एक आयॉन है सी एल माइनस आयॉन। कौन सा आयॉन है ये? सी एल माइनस। ये हमारा क्लोरिन है, क्लोरिन सी एल माइनस आयॉन। तो now what happens here is this C L minus is a mineral. क्या है ये? हम इसे ऑर्गेनिक कहेंगे या इनऑर्गेनिक, बताइए ज़रा। इन्हें हम कहेंगे इनऑर्गेनिक क्योंकि ये मिनरल क्लोरिन है ना, ओके, एलिमेंट्स है ये। तो अगली बात देखो, as well as inorganic such as acetate, C H three C O O minus, acetate की भी यहाँ बात हो रही है। यहाँ पे ना बच्चों कैटायंस के और एनियंस के एग्जाम्पल बता रहे हैं। ये कंपोनेंट्स, ये जो आयॉन्स है ना, ये कहाँ से, मतलब कैसे मिनरल भी हो सकते हैं यानी कि इनऑर्गेनिक, या फिर ऑर्गेनिक भी हो सकते हैं। क्लियर है ये बात, समझ गए हो आप? अब जब हमने नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स की बात करी है, एक और पार्टिकल देखिए, मोनो एटॉमिक आयन हम इसे कहते हैं क्योंकि ये है फ्लोरिन, ये है फ्लोरिन, जैसे सी एल माइनस वैसे ही एफ माइनस, एक हैलोजन जो ठहरा ये, राइट। एक और देखिए, it is polyatomic ion such as sulphate ion. I hope poly, mono, di, tri मतलब जानते हो ना आप, ऑलरेडी बता चुकी हूँ मैं। मोनो मतलब सिंगल, डाई मतलब दो, ट्राई मतलब तीन, पॉली मतलब ज़्यादा। ओके, पॉलीगन पढ़ा होगा आपने मैथ्स में, राइट। पॉलीगन्स क्या होते हैं? क्लोज्ड फिगर्स होते हैं, है ना, फोर साइडेड फिगर। तो पॉली एटॉमिक आयन है ये। देखिए S O four minus two, क्योंकि यहाँ पर देखिए आप साफ साफ नजर आ रहा है कि आयन में जो एटम है ये पॉली एटॉमिक आयन कहलाएंगे। ये क्या कहलाएगा? ये S O four minus two कहलाएगा, एक पॉली एटॉमिक आयन। याद रहेगी ये बात, there is no confusion in it, right? So now we have understood कि Salts में जो आयॉन्स पार्टिसिपेट करेंगे है ना, उनकी बात हमने कर ली है कि वो ऑर्गेनिक भी हो सकते हैं, इनऑर्गेनिक भी हो सकते हैं। Is it clear to all of you? Negatively charge, positively charge की बात भी आप समझ गए हैं। तो अब एक बहुत इंटरेस्टिंग सा काम करते हैं, बहुत ईजी है, थोड़ी सी दिमाग की बत्ती जलानी है बस। और क्या होगा देखिए, acids की क्लासिफिकेशन में strong acid, strong strong acid क्या होता जाना था, वीक एसिड क्या होता जाना था। सिमिलरली बेस की क्लासिफिकेशन के टाइम पे स्ट्रॉन्ग बेस और वीक बेस जाना था। ओके, अब बात करते हैं जब सॉल्ट फॉर्म होगा तो किस किस प्रकार के सॉल्ट फॉर्म हो सकते हैं। देखिए तरीका देखिए यहाँ पर, strong acid plus strong base will give you neutral salt plus water. दोनों ही स्ट्रॉन्ग है, एसिड भी और बेस भी। Acid plus base will give salt plus water, ये हम जानते हैं। तो स्ट्रॉन्ग एसिड और strong base combine together to form a neutral salt, और साथ में पानी तो निकलेगा ही। अगर वीक और स्ट्रॉन्ग का झोल मोल हो जाए तो क्या हो, देखिए weak acid plus weak base ये भी देगा एक सॉल्ट, जो कि दोनों ही वीक है ना। तो बताइए, सोचिए, कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, मैंने यहाँ पे क्वेश्चन मार्क भी आपको दे रखा है कि weak acid plus weak base कौन सा सॉल्ट देगा। सोचिए जरा, बताइए, have a thought on it. Okay, देखिए अगर हम स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस अगर दे देते हैं, एसिड स्ट्रॉन्ग है तो जो सॉल्ट होगा उसे कहलाएगा एसिडिक सॉल्ट। क्या बोलेंगे हम उसे? एसिडिक सॉल्ट बोलेंगे। क्या बोलेंगे बच्चों? Acidic salt. Is it clear? Strong acid ले लिया है और वीक बेस लिया है, इसलिए जो सॉल्ट फॉर्म होगा उसमें एसिडिक कंटेंट ज़्यादा होगा। सिंपल है, क्योंकि एसिड स्ट्रॉन्ग था ना। वेराज अगर हम दूसरी तरफ देखें, बेसिक सॉल्ट फॉर्म होगा या फिर अल्कली सॉल्ट फॉर्म होगा जब बेस हमारा स्ट्रॉन्ग होगा। Is it clear to all of you? बहुत सिंपल है ना। अगर बेस स्ट्रॉन्ग होगा तो बेसिक सॉल्ट बन जाएगा, अगर एसिड स्ट्रॉन्ग होगा तो जो सॉल्ट बनेगा वो एसिडिक सॉल्ट होगा। Clear to all of you? और अगर दोनों ही स्ट्रॉन्ग होते हैं तो न्यूट्रल बनेगा, दोनों ही वीक होंगे तो क्या बनेगा, ये आपको सोच के मुझे बताना है स्टूडेंट्स। क्लियर? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। I hope you guys know this, give it a try. Okay, चलिए अगली क्लास में मैं ज़रूर बताऊंगी फिर ये क्या फॉर्म करता है। चलिए अब इस बात को हम समझ गए हैं कि कैसे अलग अलग टाइप के सॉल्ट बनते हैं। न्यूट्रल सॉल्ट बन सकता है, एसिडिक सॉल्ट बन सकता है, बेसिक सॉल्ट बन सकता है, right? So now let's understand one of the first important salt. जो हम खाने में छिड़क के नमक खाते हैं वो नमक ही है कॉमन सॉल्ट। क्या है बच्चों वो? कॉमन सॉल्ट है ये। कॉमन सॉल्ट के बारे में जानते हैं, कैसे फॉर्म होता है कॉमन सॉल्ट, पाया कहाँ जाता है कॉमन सॉल्ट। पक्का ये बात है कि acid plus base will give you salt plus water, तो ये कॉमन सॉल्ट भी एक एसिड और एक बेस के मिलने पर ही आएगा। सो, बताइए कौन सा एसिड है वो, कौन सा बेस है वो, इसका नाम क्या है? चलिए देख लेते हैं जल्दी से। Sodium chloride is also known as common salt. तो कॉमन सॉल्ट का केमिकल फॉर्मूला क्या है? सोडियम क्लोराइड, यानी कि NaCl। याद रहेगा NaCl।
और इसको एक बात जो एक बात और है, टेबल सॉल्ट भी कहते हैं कॉमन सॉल्ट को, क्योंकि टेबल पे रखा होता है, सिंपल लॉजिक है ये तो, क्योंकि हम खाने में यूज़ कर रहे हैं तो इसे टेबल सॉल्ट भी कह रहे हैं। Okay, and then its chemical compound is sodium chloride, the formula will be NaCl। Clear है ये बात? बहुत सा सिंपल सा रिएक्शन है, ऑलरेडी सीख चुके हो तो मैं पहले ही बता देती हूँ क्या हो रहा है। एक स्ट्रॉन्ग एसिड एक स्ट्रॉन्ग बेस के साथ मिल रहा है। यहाँ पर हमारा एसिड है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, बेस होगी हमारी सोडियम हाइड्रोक्साइड जो हमने चुना है। तो बताइए क्या बन जाएगा यहाँ पर, कैसे बनेगा? सोडियम और क्लोरीन मिल जाएंगे, NaCl हमारा कॉमन सॉल्ट बना देंगे, साथ में निकलेगा H2O। Is it clear for all of you? We have formed here NaCl and water. So this is our common salt. Okay, this is our common salt. And I hope there is no confusion in this students, right? चलिए अब कॉमन सॉल्ट कैसे फॉर्म होता है ये मैंने बताया, कॉमन सॉल्ट का केमिकल फार्मूला बताया, केमिकल नेम बताया, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली ये जाना कि कॉमन सॉल्ट और टेबल सॉल्ट एक ही बात है। अब एक इंटरेस्टिंग सी बात बताई जाए आपको, बहुत कॉमन है, बहुत सिंपल है, आप सभी जानते हो, पर क्या आप ये जानते हो कि sodium chloride is the salt which is primarily responsible for the salinity of the ocean. सुना होगा समुद्र में पानी में नमक होता है, तो ये जो सैलिनिटी, ये सॉल्टनेस जो फीलिंग आती है, ये जो नमक प्रेजेंट है ओशंस में, पानी में, रिवर्स में, वो नमक हमारा कॉमन सॉल्ट ही है। Common salt is the reason of which ये पानी नमकीन होता है। याद रहेगी ये बात, कॉमन सॉल्ट प्रेजेंट होता है जिस वजह से ओशंस में सेलिनिटी होती है। ओशंस में सलाइन चढ़ाया जाता है, आपको याद है लोगों में जब नमक की कमी हो जाती है, बॉडी में पानी की कमी होती है तो सलाइन चढ़ाते हैं, राइट? सो उसी तरीके से आप इसको रिलेट कर सकते हो और याद भी रख सकते हो। पानी में नमक प्रेजेंट है और जो नमक वो प्रेजेंट है वो यही है जो इसको सलाइनिटी प्रोवाइड करता है। याद रहेगी ये बात। एक चीज़ और है इसके बारे में जो आप जान सकते हो कि ये जो कॉमन सॉल्ट है हमारा, ये ओशन की सलाइनिटी के लिए तो रिस्पॉन्सिबल है ही, साथ के साथ extra cellular fluid of many multi cellular organism, multi cellular organisms होते हैं। बायो का कॉन्सेप्ट ये आप जानते होंगे, सिंगल सेल मल्टी सेल के बारे में, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, उनमें भी ये एक एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड की तरह काम करता है ये सॉल्ट, कॉमन सॉल्ट। याद रहेगी ये बात। And I hope this is an interesting fact for you, you need to remember this. एक बात और बताई जाए आपको, जब हमने बोला कि ये टेबल सॉल्ट ऐसे यूज़ होता है तो और भी कुछ इंपॉर्टेंट यूजेस हैं जो आपको पता होने चाहिए। Let's quickly discuss the uses of common salt.
So as I told you earlier कि कैसे खाने में तो ये यूज़ होता ही है, बट सिर्फ और सिर्फ खाने का ही आइटम नहीं है ये, और बहुत सारी जगहों पर यूज़ होता है। चलिए one of the most common use मैं आपको बता देती हूँ कॉमन सॉल्ट का, वो ये है कि it is used in chemical factories and industries. Why is it so? Chemical factories और इंडस्ट्रीज में नमक का क्या काम है, अभी बता देती हूँ मैं आपको। देखिए, ये common salt it is used as a raw material. कैसे यूज़ होता है ये? रॉ मटेरियल की तरह यूज़ होता है। क्यों, क्या बनाने के लिए यूज़ होता है? This common salt is used as a raw material for making large number of useful chemicals. बहुत सारे अलग अलग केमिकल्स इंडस्ट्रीज में जो बनाए जाते हैं उनके लिए ये एक रॉ मटेरियल की तरह काम करता है। और क्या है ये रॉ मटेरियल, क्यों ये रॉ मटेरियल की तरह यूज़ होता है? क्योंकि ये बहुत अलग अलग सब्सटेंसेस के फॉर्मिंग में बहुत बड़ा ही मदद करता है। अब बताती हूँ मैं कैसे कंपाउंड्स है जो ये बनाता है। जैसे कि it helps in the formation of sodium hydroxide, हमारा कॉस्टिक सोडा बहुत इंपॉर्टेंट बेस है ना ये, है ना, one of the one of the most important bases मैं तो कहूँगी। सोडियम कार्बोनेट हमारा washing soda, sodium bicarbonate baking soda में भी यूज होता है ये। ओके, सो कॉस्टिक सोडा के लिए, वॉशिंग सोडा के लिए, बेकिंग सोडा के लिए, and hydrochloric acid, hydrogen, chlorine, sodium metal, इन सभी के लिए बनने के लिए क्या काम आ रहा है हमारा रॉ मटेरियल के तौर पर? Sodium chloride. So NaCl is used as a raw material for the formation of many substances. बहुत सारे अलग अलग कंपाउंड्स, बहुत सारे यूजफुल कंपाउंड्स बल्कि जिन्हें हम कहेंगे, इनको बनाने में काम आ रहा है। जैसे कि कुछ एग्जांपल्स मैं दे देती हूँ आपको। वॉशिंग सोडा बहुत इजीली याद रख लोगे आप, बेकिंग सोडा, हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड जिसे हम कॉस्टिक सोडा भी कह रहे हैं। Okay, washing soda, baking soda, caustic soda, और बहुत आसानी से आपको याद हो जाएगा क्योंकि नाम में ही सोडियम क्लोराइड है तो सोडियम मेटल, क्लोरिन, हमारा हाइड्रोजन, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, बहुत जगहों पर क्लोरिन एक वेरी इंपॉर्टेंट रोल है ना। This sodium chloride is going to play a very important role. Clear to all of you? याद रहेगा कि common salt is used in different factories and chemical industries for formation of some useful compounds. Okay, एक और बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत इंटरेस्टिंग यूज मैं आपको बताना चाहूँगी हमारे कॉमन सॉल्ट का, और वो ये है, it is used in the manufacture of soaps. साबुन, सोप्स के मैन्युफैक्चर में ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। सोप के फॉर्मेशन में हमारा ये कॉमन सॉल्ट है, it's going to play a very important role. Is it clear students? तो ये दो यूजेस आप समझ गए हो। तो एक और इंटरेस्टिंग यूज मैं आपको बताती हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। जैसे मैंने आपको बताया खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए ये काम आता है, it improves the flavour of the food. But हम ये खा रहे हैं हमारे खाने में डालकर, क्यों भाई? हमारी बॉडी को सोडियम क्लोराइड की क्या ज़रूरत है? सोचिए ज़रा, where will this sodium chloride be used in our bodies? देखिए मैं बताती हूँ।
It is required for our body. क्यों? क्योंकि for the working of the nervous system. Nervous system के काम करने के लिए सोडियम क्लोराइड एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, वहाँ पर जाके काम करेगा। क्यों? क्योंकि इसमें मूवमेंट ऑफ मसल्स में भी ये काम करेगा, मूवमेंट ऑफ मसल्स के लिए भी। एंड सबसे आसान और सबसे कॉमनली यूज जिसके बारे में हमने पहले भी जिक्र किया था, अगर आपको याद हो, हमारे स्टमक में हाइड्रोक्लोरिक एसिड प्रेजेंट होता है, हाँ या ना? सो, जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनने में मैंने आपको बताया था कि सोडियम क्लोराइड एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। So see the hydrochloric acid present in our body in the stomach for the digestion of food. अगर हाइड्रोक्लोरिक एसिड ना हो तो हमारे खाने के डाइजेशन नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, राइट? उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हमारा खाना हजम तभी होगा जब हमारे पेट में हाइड्रोक्लोरिक एसिड होगा। हाइड्रोक्लोरिक एसिड तभी होगा जब वो सोडियम क्लोराइड से बनेगा। Is it clear? याद रहेगी ये बात कि कैसे हमारा सोडियम क्लोराइड हमारी बॉडी में भी काम कर रहा है, right students? So we have discussed few uses of sodium chloride, यानी कि कॉमन सॉल्ट, यानी कि टेबल सॉल्ट, NaCl। अब हम बात करेंगे कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ों के बारे में। Now we are going to discuss those compounds which are derived from the common salt. Common salt से जो कंपाउंड्स बने हैं, हम कह रहे हैं ना बहुत अलग अलग कंपाउंड्स बनने में काम आता है सोडियम क्लोराइड। कौन से कंपाउंड्स है भाई, कैसे बनते हैं वो, उन सवालों के जवाब अब हम ढूंढने वाले हैं। So in today's class we will know how these compounds are formed, what role does this common salt play in it. चलिए जल्दी से बता देती हूँ मैं आपको द बेसिक इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स जिनके बारे में अब हम बात करने वाले हैं, जो कॉमन सॉल्ट से ही डिराइव किए जाए हैं, वो हैं पहला वाला सोडियम हाइड्रोक्साइड। सोडियम हाइड्रोक्साइड कितना इंपॉर्टेंट बेस है बच्चों, ये NaOH है ना। तो ये NaOH अगर हम गौर से देखें, इसका एक और नाम भी है और वो है कॉस्टिक सोडा। क्या है? कॉस्टिक सोडा। याद रहेगी ये बात आपको। इसका एक और नाम है कॉस्टिक सोडा, सोडियम हाइड्रोक्साइड का। ये फॉर्म होता है हमारा कॉमन सॉल्ट, इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इसको डिराइव करने के लिए। अगला देखिए क्या है, ब्लीचिंग पाउडर। ब्लीचिंग पाउडर का केमिकल फॉर्मूला है CaOCl2, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड कहते हैं हम इसे। क्या कहते हैं? Calcium oxychloride. This is nothing but bleaching powder. Clear students? Bleaching powder आप सभी जानते हो ना कि कैसे अलग अलग चीज़ों में ब्लीच करने के लिए हम इसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि कपड़ों में धोने वक्त ब्लीचिंग पाउडर यूज़ किया जाता है ताकि जो दाग है वो आसानी से निकल जाए, right? So bleaching powder is used in many places. एक एग्जाम्पल मैंने अभी आपको बताया। एक और देखिए है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा तो आप सभी जानते हो, खाने में कुकिंग के वक्त ये काम करता है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है बेकिंग सोडा। आपके घरों में बेकिंग सोडा यूज़ होता है कि नहीं होता होगा ना? सो बेकिंग सोडा का फॉर्मूला पता है आपको, केमिकल फार्मूला NaHCO3। ये कैसे बना?
इसके बारे में, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के बारे में भी हम सीखेंगे। So students, the compounds derived from common salt which we are going to discuss now are sodium hydroxide, bleaching powder यानी कि calcium oxychloride and baking soda. Clear है? Calcium hydrogen carbonate, sorry sodium hydrogen carbonate, याद रखिएगा ये बात, कैल्शियम सोडियम में कंफ्यूज नहीं होना है अपने को। ओके, सो इन तीनों कंपाउंड्स को कैसे डिराइव किया जाए अब हम सीख लेते हैं। ओके, एक एक करके इनके बारे में जानेंगे, इनके यूजेस को समझेंगे। ओके, सो सबसे पहले बारी है सोडियम हाइड्रोक्साइड की। किसकी बारी है बच्चों? सोडियम हाइड्रोक्साइड की। One of the most important most common base which we use. तो सोडियम हाइड्रोक्साइड का सबसे पहले बनेगा कैसे, केमिकल फार्मूला क्या है इसका? Na plus O H minus, O H minus दोनों मिल जाके बन जाएगा हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड, जिसे हम कहेंगे NaOH। एक ये बेस है और ये बेस, ये बेस क्यों है? क्योंकि इसमें हाइड्रोक्साइड आयन्स प्रेजेंट है, है ना। तो ये बेस एक कॉस्टिक सोडा भी हम इसे कहते हैं। क्या कहते हैं? Caustic soda. So sodium hydroxide can be called as a metallic base and it is also known as caustic soda. ये बात हम जानते हैं। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है ये। It forms a strong alkaline solution. Alkali क्या होता है याद है? बताइए। Base dissolved in water. So strong alkaline solution, क्योंकि ये एक स्ट्रॉन्ग बेस है, जब इसको पानी में मिलाया जाएगा जो सॉल्यूशन बनेगा वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होगा। So it is a strong alkaline solution. जब हम इसे पानी में मिलाएं, हम सॉल्वेंट कोई भी चूज़ कर सकते हैं, पर अगर सॉल्वेंट हम पानी चूज़ करें तो जो सॉल्यूशन बनेगा वो काफ़ी स्ट्रांगली अल्कलाइन होगा। क्लियर? अगला पॉइंट देखिए ज़रा, sodium hydroxide is produced along with, देखिए यहाँ पर ये बताने की कोशिश की जा रही है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड बनेगा कैसे, साथ में और कोई प्रोडक्ट आएगा क्या? आएगा, बिल्कुल आएगा। क्या होगा वो? देखिए क्लोरिन एंड हाइड्रोजन साथ में निकलेगा। याद रहेगी ये बात, क्लोरिन एंड हाइड्रोजन। इसको समझना होगा हमें एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में। Chlor alkali process is one of the most important and commonly asked question also. So chlor alkali process को अब हम जानने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर सोडियम हाइड्रोक्साइड बनेगा भाई इस प्रोसेस की वजह से। ओके, तो अगर इस प्रोसेस की वजह से सोडियम हाइड्रोक्साइड बनने वाला है तो हमें ये पता होना चाहिए ना कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। चिंता मत कीजिए, ये डायग्राम देख के घबराइए मत। बहुत बच्चे ऐसे हैं जो इसको समझ नहीं पाते हैं। मेरा फ़र्ज़ है आपको ये डिटेल में आसानी से मस्ती के साथ समझा दूं। तो तैयार हैं आप? डायग्राम को गौर से देखिए। इस डायग्राम में जो एग्जैक्टली हो रहा है वो ये है, इलेक्ट्रोलिसिस हो रहा है। क्या हो रहा है? इलेक्ट्रोलिसिस। इलेक्ट्रोलिसिस को इलेक्ट्रोलाइसिस भी कहते हैं, इलेक्ट्रोलाइसिस। सो इलेक्ट्रो मतलब बिजली, इलेक्ट्रिसिटी, और लाइसिस मतलब ब्रेकिंग, डिसोसिएटिंग, आयोनाइजिंग, स्प्लिटिंग, कुछ भी नाम दे सकते हैं हम। सो, यहाँ पर हम ब्रेक करने वाले हैं आयॉन्स को। क्या करने वाले हैं हम? आयॉन्स को ब्रेक करने वाले हैं। क्लियर? जब आयॉन्स को हम ब्रेक करेंगे कैसे? बाईपासिंग इलेक्ट्रिसिटी, हम बिजली पास करने वाले हैं। तो अगर हमें सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाना है तो किस में से बिजली पास करें भाई?
हम पास करेंगे बिजली हमारा रॉ मटेरियल जो हम यूज़ करने वाले हैं, जो कि है सोडियम क्लोराइड, हमारा common salt. So common salt का एक एक्वियस सॉल्यूशन हम लेंगे और उसमें से हम बिजली पास करेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर सोडियम क्लोराइड सॉल्यूशन दिख रहा है आपको, इसको ब्राइन कह रहे हैं। Aqueous solution of sodium chloride is called as brine. याद रहेगी ये बात। चलिए ब्राइन सॉल्यूशन हमने ले लिया है इस बीकर में। कैथोड होता है, एनोड होता है। इलेक्ट्रोलिसिस आप जानते हो ना बच्चों, कैसे दो टर्मिनल्स होते हैं, इलेक्ट्रोड्स होते हैं, कैथोड और एनोड। ओके, कैथोड और एनोड होंगे। कौन सा सब्सटेंस अब कहाँ जाएगा, क्या होगा, ये समझना है। सो क्लोर अल्कली प्रोसेस को समझने के लिए सबसे पहली बात आपको ये जाननी है कि यहाँ पर क्या रिएक्शन क्या टेक प्लेस हो रहा है। हमने क्या लिया, सोडियम क्लोराइड को लिया। सोडियम क्लोराइड के हमने एक्वियस सॉल्यूशन को लिया, तो पानी को तो साथ में लेना ही था। तो सोडियम क्लोराइड प्लस वाटर, यानी कि ब्राइन सॉल्यूशन या फिर aqueous solution of sodium chloride जिसे हम कह रहे हैं, उस पे से बिजली पास करने पर जो प्रोडक्ट फॉर्म होगा, those are the most important things which we need right now. So product side क्या होगा, देखिए सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH और साथ में होगा क्लोरीन और साथ में होगा हाइड्रोजन। गौर से देखिए ज़रा क्या क्या बना, एक क्लोरीन बना है और एक सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी कि बेस यानी कि अल्कली बना है। सो क्लोरीन बना, अल्कली बना, साथ में हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो गया है। सो इस प्रोसेस को कहा गया है क्लोर अल्कली प्रोसेस। क्या कह रहे हैं हम, क्लोर अल्कली प्रोसेस। क्यों कह रहे हैं ऐसा? ये जो हमारा ब्राइन सॉल्यूशन है, एक्वियस सॉल्यूशन ऑफ NaCl, इस पे से हमने क्या पास किया, इलेक्ट्रिसिटी, बिजली को पास कर दिया। जब पास कर दिया, जो प्रोडक्ट फॉर्म हुआ है वो है क्लोरीन और अल्कली। सो इसी से नाम बन गया हमारा क्लोर अल्कली प्रोसेस। ये बात समझ चुके हो, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है, अब याद रहेगा ना, राइट। चलिए आगे बढ़िए और एक चीज़ देखिए ज़रा, यहाँ पर जब सोडियम क्लोराइड को हमने एक्वियस सॉल्यूशन यानी कि पानी मिलाकर ब्राइन ले लिया, एक्वियस सॉल्यूशन ऑफ NaCl, बिजली उस पर पास करी, तो प्रोडक्ट साइड जो two NaOH plus Cl two plus hydrogen, ये रिएक्शन है क्लोर अल्कली प्रोसेस का जो आपको याद रखना है। Is it clear students? Reactant side क्या है, प्रोडक्ट साइड क्या है, जरा गौर से देख लीजिएगा। क्या लिया हमने, ब्राइन, ब्राइन में क्या है, सोडियम क्लोराइड और पानी। Aqueous solution of sodium chloride is called as brine. इस पे से बिजली पास कर दी, प्रोडक्ट्स देख लीजिए क्या आ गए। ये प्रोडक्ट्स जो फॉर्म हुए ये हमें कहाँ मिलेंगे, इलेक्ट्रोलिसिस में जब हम कर रहे हैं, कैथोड पे क्या मिलेगा, एनोड पे क्या मिलेगा, आप बताइए ज़रा। यही हमें याद रखना होगा और समझना भी होगा। कैसे समझे हम, देखिए NaOH, Cl2 और हाइड्रोजन तीनों ही अलग अलग जगह पर पाए जाएंगे। एनोड पे पाया जाएगा क्लोरीन और कैथोड पे हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जाएगी और वहीं पास में मिलेगा हमें सोडियम हाइड्रोक्साइड। मैं बताती हूँ आपको, देखिए ये याद रखिए, इस चार्ट के थ्रू आप चीज़ें आसानी से समझ जाएंगे और इसमें कुछ इंपॉर्टेंट यूजेस भी लिखे हैं ताकि आप भूले ना। सॉल्ट, ओके, सॉल्ट हमारा है सोडियम क्लोराइड, राइट। ये सोडियम क्लोराइड पे हमने कैसे बिजली पास करने पर क्या हुआ, कैथोड पे निकला हमारा हाइड्रोजन, एनोड पे लिख ला क्लोरीन और कैथोड के पास ही NaOH भी मिल गया हमें। क्लियर है ये बात? Near cathode we find sodium hydroxide. ये जो हाइड्रोजन, क्लोरीन, सोडियम हाइड्रोक्साइड बिजली पास करने पर जो फॉर्म हुए हैं ना, क्या आप जानते हो कि ये यूज़ कहाँ होते हैं? बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं बच्चों ये। हाइड्रोजन की अलग खासियत है, क्लोरीन की अलग और सोडियम हाइड्रोक्साइड की अलग। इन सब के यूजेस भी आपको कुछ बेसिक यूजेस पता होने चाहिए। हाइड्रोजन सुनते ही आपको हाइड्रोकार्बन याद आने चाहिए। फ्यूल्स में हाइड्रोकार्बन यूज होते हैं ना, कार्बन एंड इट्स कंपाउंड में और डिटेल में सीखेंगे हम हाइड्रोकार्बन के बारे में। अभी के लिए they are found in fuels and also in fertilizers. Ammonia सुना है ना आपने, फर्टिलाइजर एक one of the most important fertilizer ammonia माना जाता है, उसके अलग अलग डेरिवेटिव्स यूज हम करते हैं। तो अमोनिया में नाइट्रोजन के साथ हाइड्रोजन भी तो होगा, सो हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन वहाँ यूज हो रहा है, सिंपल लॉजिक है। ओके, फिर बात आती है क्लोरीन की। क्लोरीन सुनते ही आपको स्विमिंग पूल याद आ जाना चाहिए। पानी, पानी को ठीक करने के लिए, यानी कि ठीक से मेरा मतलब है डिसइंफेक्टेंट करने के लिए, बहुत बैक्टीरियाज होती हैं भाई उनमें, तो पानी को अगर ट्रीट करना हो आपको, आप क्लोरीन से ट्रीट करोगे ताकि सारे बैक्टीरिया, सारे डिसइंफेक्टेंट्स उसमें से निकल जाए। Chlorine is called as a disinfectant, infection को दूर करने वाला, खराब चीज़ों को निकालने वाला है हमारा chlorine. It is a disinfectant which is used in water treatment plant, swimming pools. और क्लोरोफ्लोरोकार्बन याद है आपको, सुना होगा इसके बारे में। जब आपने ओजोन लेयर के बारे में बचपन में सीखा होगा तो बताया जाता है कि ozone layer is getting depleted because of chlorofluorocarbons, जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है C F Cs, right? C F Cs में भी ये काम आता है बच्चों, पीवीसी पाइप्स में भी काम आता है। ओके, कुछ बेसिक यूजेस याद रहेंगे आपको। और NaOH हमारा प्यारा बेस, जो कि है स्ट्रॉन्ग बेस हम कहेंगे इसे, ये सोप्स में काम आता है, डिटर्जेंट्स में काम आता है, पेपर मेकिंग में भी काम आता है। ओके, मैंने कुछ यूजेस आपको इनके बता दिए हैं, ज़रूर इस चार्ट के फॉर्म में इसको नोट कर लीजिएगा, क्लोर अल्कली प्रोसेस ईजी हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। तो अब जब हाइड्रोजन और क्लोरीन आया तो अगर इन दोनों को मिला दे तो सिंपल हाइड्रोजन क्लोराइड बन जाएगा। क्या बन जाएगा? Hydrogen chloride. और अगर हम क्लोरीन और NaOH को मिलाने की कोशिश करें तो एक ऐसा सब्सटेंस बनेगा जो ब्लीच करने के काम आएगा, अलग अलग जगहों पर ब्लीच करने के काम आएगा। आपकी NCERT टेक्स्ट बुक में भी ये बात आपको दे रखी है, समझाने की पूरी कोशिश की गई है मेरी तरफ से। I hope students you have understood this chlor alkali process in detail and I have also will be easily remembering the uses now. आसानी से याद रहेंगे ना बच्चों अब ये यूजेस। इस पिक्चर को गौर से देख लीजिए, मतलब आपको जो मैंने नोट किया है आपका टाइम बचाने के लिए ऑलरेडी नोट कर रखा है, सो आप भी जल्दी से इसकी फ़ोटो खींचना चाहें या नोट करना चाहें, आपकी मर्जी होगी, कृपया कर लीजिएगा। ओके, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। सोडियम हाइड्रोक्साइड मामूली चीज़ नहीं है बच्चों, बहुत काम आती है ये। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड के कुछ यूजेस जान लेते हैं जल्दी से। So one of the most common used is it is used in making soaps and detergents, जो कि मैंने आपको अभी बताया, बहुत कॉमनली यूज्ड है ये सोप्स और डिटर्जेंट्स के लिए। अगला यूज भी मज़ेदार है, artificial textile fibres. Fibre to fabric chapter आपने बचपन में पढ़ा होगा, फाइबर कैसे बनता है हमने जाना, फाइबर से फैब्रिक कैसे बनता है ये भी आप जानते होंगे, कैसे एनिमल फाइबर्स होते हैं, प्लांट फाइबर्स होते हैं।
और होते हैं सिंथेटिक फाइबर्स, आर्टिफिशियली जो बनाए जाते हैं। सो ये आर्टिफिशियली बनाए हुए फाइबर्स में काम आता है हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड। रेयॉन, रेयॉन को आर्टिफिशियल सिल्क, मतलब सिल्क, आर्टिफिशियल सिल्क भी कहा जाता है, है ना। तो सिल्क की तरह होता है ये रेयॉन। तो सिल्क कितना ज़रूरी है, कितना महंगा है, ये आप जानते हो ना। तो रेयॉन बनाने के लिए, आर्टिफिशियल सिल्क जिसे कहा जाता है, उसको बनाने के लिए सोडियम हाइड्रोक्साइड टेक्सटाइल में, कंपनीज में, फैक्ट्रीज में यूज होता है। Is it clear? It is used for making artificial textile fibre such as rayon. समझ गए हो ना आप, सिंथेटिक आर्टिफिशियल जिन्हें हम कहते हैं, नेचुरल और सिंथेटिक में तो फर्क पता ही है आपको। सो ये एक आर्टिफिशियल फाइबर है जिसे रेयॉन कहा जाता है, जो एक आर्टिफिशियल सिल्क भी कह सकते हैं हम इसे। तो उसके फॉर्मेशन में हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड बहुत काम आएगा। और एक बहुत ज़रूरी चीज़, पढ़ाई जब हम करते हैं, जो भी हमें याद करना है, जो भी हमें सिखाया जाता है, हम किस पे लिखते हैं? पेपर पे। ये पेपर भी इसी की देन है। Sodium hydroxide is used in the manufacture of paper. याद रहेगी ना ये बात अब? बहुत बढ़िया, आगे बढ़िए। फिर एक दो यूजेस और हैं जो हम जान लेते हैं। It is used in purifying bauxite from aluminium metal, for purifying bauxite from aluminium metal. Aluminium metal बच्चों, इसके बारे में हम जानेंगे मेटल्स एंड नॉन मेटल के बारे में। ओके, तब जब हम बात करेंगे ना अगला चैप्टर मेटल्स एंड नॉन मेटल जब हम डिस्कस करेंगे तो बॉक्साइट कैसे होता है, एल्यूमिनियम मेटल कैसे फॉर्म होता है, कैसे फाइंड किया जाता है, उन सब के बारे में जानेंगे। अभी के लिए बस इतना पता रखिए कि सोडियम हाइड्रोक्साइड यहाँ पे भी एक्सट्रैक्शन में काम आएगा। ओके, अगला और आखिरी यूज जो मैं बताने वाली हूँ, it is used in degreasing metals, oil refining and making dyes and bleaches. Okay, bleach के बारे में मैंने आपको बताई थी, डाइज बनाने में, ग्रीजिंग में। डीग्रीजिंग मेटल्स का मतलब है मेटल्स के ऊपर डीग्रीजिंग की जाती है कई बार। ओके, ऑयल रिफाइनरीज में यूज़ होता है। तो कितने अलग अलग जगहों पर ये सोडियम हाइड्रोक्साइड यूज़ हो रहा है ये आप समझ चुके हो, राइट स्टूडेंट्स? <coughs> एक्सक्यूज मी, ठीक है। तो ये अब हम जान गए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं हमारे अगले कंपाउंड की जो सोडियम क्लोराइड की मदद से बनेगा, वो है bleaching powder. What is it students? Bleaching powder. So bleaching powder के बारे में सुनते ही आपके दिमाग में जो याद आना चाहिए उसका केमिकल फॉर्मूला है जो कि है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। क्या है बच्चों? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। इसका एक नाम और है जो कि है कैल्शियम हाइपोक्लोराइड भी कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। इसको फॉर्म करने के लिए हम क्लोरीन गैस का इस्तेमाल करेंगे। We are going to use chlorine gas. Chlorine gas अगर चाहिए किसके पास करना है? क्लोरीन गैस को किस में से पास करना है? हमें लेना होगा स्लेकेड लाइम। क्या लेंगे हम? स्लेकेड लाइम। स्लेकेड लाइम सुनते ही याद आया, फर्स्ट चैप्टर में भी इसका जिक्र किया था, यस और नो? हाँ है ना? सो सी ए ओ क्विक लाइम याद है तो वहां से हम स्लेकेड लाइम भी याद आ गया आपको। ओके, सो इस स्लेकेड लाइम पे जब क्लोरीन पास करते हैं तो जो बनेगा वो है कैल्शियम ऑक्सीजन और chlorine combines together to form calcium oxychloride, यानी कि हमारा ब्लीचिंग पाउडर। साथ में पानी भी रह जाएगा। क्या? पानी। Water molecules are also found here, we have water also with us. Clear है ये बात, कैसे कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड यानी कि ब्लीचिंग पाउडर फॉर्म हो गया? हमने सिर्फ बहुत सिंपल रिएक्शन है बच्चों, एग्जामिनेशन में रिएक्शन लिखने पड़ेंगे तो समझो, नोट करो, इनको प्रैक्टिस भी करना पड़ेगा आपको। ओके, सो स्लेकेड लाइम को बस सी एल टू से पास कर दिया और हमें मिल गया हमारा bleaching powder. Clear? Now bleaching powder जब बना लिया है तो इसका इस्तेमाल भी देख लेते हैं कि ये कहाँ यूज़ होता है। बहुत जगहों पर यूज़ होता है बच्चों। देखिए, it is used in laundry. The bleaching action of bleaching powder is used to the chlorine release by it. मतलब यहाँ पर क्लोरीन का भी तो खेल है ना सारा, क्लोरीन गैस है ना हम ले रहे हैं। क्लोरीन के बारे में हमने जिक्र किया था कि कैसे डिसइंफेक्टेंट के तौर पे काम आता है, राइट। तो ये बहुत कॉमनली यूज्ड है लॉन्ड्री में। ओके, लॉन्ड्री में कपड़ों पे दाग हटाने के लिए ये यूज़ होता है। इसका ब्लीचिंग एक्शन बहुत ज़रूरी है इसके लिए। ब्लीचिंग पाउडर में ब्लीचिंग एक्शन होता है जिससे दाग निकल जाते हैं। क्लियर है ये बात? और it is use for disinfecting water. Chlorine है तो फिर पानी को तो हम डिसइंफेक्ट करेंगे इसकी मदद से, राइट। तो बहुत सारे जर्म्स पैदा हो जाते हैं पानी में, जिसको निकालने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। याद रहेगी ना बच्चों ये बात? बहुत बढ़िया, आगे बढ़ जाइए फिर। और अब हम बात करेंगे ब्लीचिंग पाउडर का one of the most common use. It is used in the manufacture of chloroform, C H C L three. Chloroform सुना होगा आप लोगों ने, याद है? मूवीज वगैरह में भी दिखाता है, बेहोश करने के लिए क्लोरोफॉर्म यूज करते हैं। देखिए ऐसी छोटी सी बॉटल होती है उसकी। ओके, सो ये क्लोरोफॉर्म यूज करते हैं और इसमें क्या होता है, नशा होता है, बेहोश हो जाता है बंदा इससे। You know that right, movies में आपने देखा ही होगा। सो क्लोरोफॉर्म के लिए भी हमारा ब्लीचिंग पाउडर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। अगला यूज देखिएगा, bleaching powder is used for making wool unshrinkable. Bleaching powder इसलिए यूज किया जाता है ताकि जो ऊन के कपड़े होते हैं, वूल होता है, वो श्रिंक ना हो जाए। अनश्रिंकेबल रहने के लिए हम ब्लीचिंग पाउडर को यूज़ करते हैं, हमारे घरों पे यूज़ करते हैं इसको, राइट। अगला और आखिरी, bleaching powder is used as an oxidising agent in many chemical industries. Oxidising agent से पिछले चैप्टर में जो रिडॉक्स रिएक्शन में रिडक्शन, ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बताया था, याद आया कुछ? तो ब्लीचिंग पाउडर एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का रोल प्ले करता है बच्चों। ओके, सो ब्लीचिंग पाउडर के यूजेस समझ गए हैं आप। कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड कैसे फॉर्म हुआ वो रिएक्शन भी याद रखना है, उसमें यूजेस भी उसके पता होने चाहिए। Okay, so now we have completed bleaching powder. तो अब आज की क्लास का आखिरी कंपाउंड जो हम डिस्कस करने वाले हैं बच्चों वो है बेकिंग सोडा। बहुत ईजी है ये, चिंता की कोई बात नहीं है। बेकिंग सोडा बहुत जगह यूज भी होता है एंड बहुत आसान भी है, क्योंकि बेकिंग सोडा ना बेकिंग में काम आता है, ये तो हमने जाना। तो इसका कलर क्या होगा बताइए? बेकिंग सोडा देखा है आपने कभी घरों में? बिल्कुल देखा होगा। वाइट कलर का पाउडरी सब्सटेंस होता है। सो, उसका जो फॉर्मूला है वो है बच्चों NaHCO3। क्या है? NaHCO3। It is a white crystalline solid but it often appears as a fine powder. Okay, fine powder की तरह ही होता है obviously. Baking powder, baking soda आपने देखे होंगे। Okay, it has a slight alkaline taste, थोड़ा सा अल्कलाइन टेस्ट होता है, बिटर टेस्ट होता है थोड़ा सा इसका, ठीक है, याद रहेगी ना ये बात। आगे बढ़िए, बेकिंग सोडा के बारे में एक बात जानते हैं कि जब हमें ये पता चला कि इसका chemical formula sodium hydrogen carbonate है, तो अगर हम गौर से देखेंगे इसको फॉर्म करने के लिए क्या क्या चाहिए भाई, फिर what do you need? You need sodium bicarbonate is manufactured by passing carbon dioxide through concentrated aqueous solution of sodium chloride and ammonia. बच्चों this is a compound derived from sodium chloride, तो ऑब्वियसली सोडियम क्लोराइड तो लगेगा ही, हाँ है ना। सो, हम क्या कर रहे हैं, सोडियम क्लोराइड को लेंगे, उसमें से CO2 पास करेंगे और साथ में अमोनिया को भी रखेंगे, तब जाके बनेगा हमारा बेकिंग सोडा। रिएक्शन को देखते हैं, समझते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट यानी सोडियम बाइकार्बोनेट यानी baking powder, baking soda, sorry, okay. So baking soda की अब हम बात करेंगे। देखिए क्या होता है। It is primarily used in baking where it reacts with other components to release carbon dioxide. बच्चों ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज होती है, इसका फ़ायदा पता क्या है? ये ना देखिए कुकिंग में काम आता है, इसीलिए काम आता है क्योंकि जब बेकिंग में जो डो बनाते हैं ना हम, जो बैटर बनाते हैं, उसको राइस स्पॉन्जी चाहिए आपको, सॉफ्ट सॉफ्ट चाहिए, वो राइस होना चाहिए कि नहीं, उसमें ये काम करता है। राइस करने के लिए, डो को राइस कराने के लिए हम ये यूज़ करते हैं। कैसे? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज होती है। देखिए रिएक्शन को देखिए, ये बात तो आप जानते ही हैं कि NaCl रॉ मटेरियल है तो NaCl को तो यूज़ होना ही है, एक्वियस सॉल्यूशन को यूज़ होना है तो प्लस H2O तो आना ही था, ओके। फिर कार्बन डाइऑक्साइड गैस और साथ में NH3 अमोनिया, इन सबको मिलाकर जब रिएक्शन होगा तो बनेगा NH4Cl ammonium chloride with NaHCO3। ये है हमारी काम की चीज जो कि राइट नाउ है सोडियम बाइकार्बोनेट। ओके स्टूडेंट्स, अब जब ये बन ही गया है, इसके साथ कुछ और काम किया जाए। ये है हमारा बेकिंग सोडा, हाँ है ना। तो बेकिंग सोडा के बारे में कुछ और बात बताती हूँ मैं आपको इंटरेस्टिंग सी, और वो ये है कि जब हम उसको पकाते हैं तो एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए बेकिंग सोडा एक माइल्ड नॉन करोसिव बेस है, ओके, NaHCO3। जब इसको हीट करते हैं तो एग्जैक्टली ये हो रहा है कि sodium carbonate plus H2O plus CO2। बच्चों जब आप पकोड़े बनाते हो किचन में तो पकोड़ों में जो फूलापन आता है, जो फूलते हैं ना वो, right, this is because of this only. It is used in kitchen for making pakoras. Exam में क्वेश्चन आता है, ऐसा कोई सब्सटेंस बताओ जो किचन में यूज़ किया जाए, तब आप ये आंसर लिख सकते हो। ये रिएक्शन भी लिखना पड़ेगा आपको कि कैसे सोडियम बाइकार्बोनेट को हीट करने पर सोडियम कार्बोनेट, वाटर और CO2 होता है। याद रहेगी ये बात, ये रिएक्शन ज़रूरी है बच्चों, ओके, याद रखिएगा। बहुत सिंपल है, कुछ है नहीं। जो हमारा बेकिंग सोडा वहाँ बना उसको हीट किया तो क्या हो रहा है ये बताना है। क्या होगा, स्प्लिट अप होके सोडियम बाइकार्बोनेट, H2 और CO2। Okay, is it clear? एक डीकम्पोजिशन रिएक्शन है बच्चों, ये क्या है, ये डीकम्पोजिशन रिएक्शन, ये एक डीकम्पोजिशन रिएक्शन है। On heating what happens you have understood. Now we will use this baking soda in different different places, है ना। कहाँ यूज करते हैं देख लेते हैं। Sodium hydrogen carbonate is used as an antacid. जब हमने बोला कि एक माइल्ड बेस है तो फिर एसिड का उल्टा ही हो गया, एंटासिड की तरह काम कर सकता है ये, है ना। तो ये जब हमारे स्टमक में इंडाइजेशन की शिकायत हो तो हम बेकिंग सोडा यूज़ कर सकते हैं। याद रहेगी ये बात, जब हमारे स्टमक में इंडाइजेशन की शिकायत हो, क्यों होती है इंडाइजेशन की शिकायत, इंडाइजेशन की, क्योंकि एसिड ज़्यादा बढ़ जाता है। एसिड अगर ज़्यादा बढ़ जाएगा तो हमें इसको एक्शन को कम करने के लिए एक एंटासिड की ज़रूरत है, और ये बनेगा हमारा एंटासिड जो कि है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। क्या बन जाएगा ये? ये सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट एंटासिड का काम करते हुए जाकर पेट में सब कुछ ठीक कर देगा, क्योंकि ये माइल्ड बेस है, एसिड ज़्यादा रहेगा उसको जाकर ये ठीक कर देगा। याद रहेगी ये बात। Sodium hydrogen carbonate is used as an antacid also. Antacid से मिल्क ऑफ मैग्नीशिया याद आ गया होगा आपको, आया कि नहीं? चलो बढ़िया। अब अगला पॉइंट देखिए, it is used for making baking powder. Baking soda से बेकिंग पाउडर बना लिया जाए। बेकिंग पाउडर जब हम बनाएंगे कैसे बनेगा? ओके, बेकिंग पाउडर के लिए हमें बेकिंग सोडा में टारटारिक एसिड मिलाना होगा। क्या मिलाना होगा? Tartaric acid. ये टारटारिक एसिड बच्चों एक माइल्ड एडिबल एसिड है। एडिबल का मतलब है जो खाया जा सकता है। ये mild edible acid tartaric acid add किया जाता है। टारटारिक एसिड से कुछ याद आया आपको? मैंने जब आपको ऑर्गेनिक acids के बारे में बताया था तो ये भी बताया था कि टारटारिक एसिड कहाँ पाया जाता है, टैमरिंड में पाया जाता है, याद है, है ना। सो ये टारटारिक एसिड यहाँ पर बेकिंग सोडा पे ऐड करने पर हमारा बेकिंग पाउडर बन जाएगा। और बेकिंग पाउडर तो आप जानते ही हो, इसके लिए हम क्या करेंगे, ये हम कहाँ यूज़ करेंगे, बेकिंग में। बेकिंग पाउडर बेकिंग में, जैसे कि ब्रेड्स, पेस्ट्रीज, डोनट्स, जो भी आप बनाना चाहें, बेक करना चाहें, राइट। सो जब ये बेकिंग पाउडर को हीट किया जाता है तो क्या हो रहा है, देखिए आपको समझना होगा सोडियम सॉल्ट ऑफ एसिड कैसी चीज़ें निकल के आती हैं। वही रिएक्शन है, चीज़ें आसान है, बस इतना याद रखना है कि CO2 गैस जो प्रोड्यूस हो रहा है ना, यही कारण है वहाँ पे सॉफ्टनेस का, स्पॉन्जीनेस का। क्लियर स्टूडेंट्स? बच्चों एक एक बात मैंने यहाँ पर मेंशन की है, डिटेल में आपको समझाया है, हर कंपाउंड के यूजेस भी बताए, उनकी प्रॉपर्टीज़ बताई, वो कैसे फॉर्म होता है, रिएक्शन समझाया, प्रिपरेशन दिखाया। तो बच्चों आज की क्लास बहुत ही इन्फॉर्मेटिव साबित रही होगी आपके लिए। मुझे बहुत मज़ा आया पढ़ाने में। इन चीज़ों को हम हमारी रियल लाइफ में रिलेट कर सकते हैं। सॉल्ट एक बहुत ज़रूरी कॉन्सेप्ट है बच्चों। बहुत बच्चों को ये जल्दी नज़र आ रही है कि मैम चैप्टर जल्दी से कंप्लीट कर दीजिएगा। Salts को हम कंप्लीट करेंगे बच्चों, ठीक है। अगली क्लास में Salts कंप्लीट हो जाएंगे और फिर आखिरी lecture acids and bases and salts का हम करेंगे और उसमें हम करेंगे सारी NCERT एक्टिविटीज़ और कुछ questions. So I hope now you are happy with the plan, right students? So बहुत बच्चों की रिक्वेस्ट थी कि NCERT एक्टिविटीज़ डिस्कस करें। वैसे देखा जाए तो जब मैं पढ़ा रही हूँ तो रिएक्शंस के थ्रू बताकर मैं आपकी एक्टिविटीज़ कवर भी करवा रही हूँ, बट फिर भी if you want it that will also be done. Okay, so हमारा acids Bases and salts वाला चैप्टर दो और लेक्चर्स लगेंगे और फिर वो चैप्टर खत्म हो जाएगा। And students, thank you so much, a big thank you to all my supporters, thank you for the love you are giving and most importantly बेटा कोई भी चीज़ सफल तभी हो सकती है जब उस पर मेहनत पूरी की जाए। You need to put your efforts as well. बहुत अच्छा लगता है जब आप होमवर्क क्वेश्चंस करते हैं, आंसर्स भेजते हैं, बट साथ ही साथ आप अच्छे से नोट्स बनाइए, जो नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाते हैं उनको यूज़ कीजिए, ठीक है। रिवीजन में बहुत मदद करेंगे बच्चों ये आपकी। और क्योंकि अब आपके बोर्ड एग्जामिनेशंस में मई तक का वक्त है, you have time to revise again and again and again, and I am absolutely sure जब कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस आएंगे तो मेरे स्टूडेंट्स कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होंगे। ओके बच्चों, मिलेंगे हम हमारे अगले लेक्चर में। तब तक के लिए कीप एंजॉइंग, कीप प्रैक्टिसिंग, खुश रहिए, मज़े के साथ पढ़िए और अच्छे नंबर्स लेके ज़रूर आएंगे हम, है ना। चलिए, thank you so much students, take care, see you soon.
पढ़ाई करते रहें। All the very best.